प्यारे बच्चों, हम आज आठवीं कक्षा का छठा पाठ नील गगन का नीलू करेंगे। जैसे कि हमारे पास सबसे पहले है इसके शब्दार्थ। शब्दार्थ है लालायित। लालायित का मतलब इच्छुक, मूल्यवान। मूल्यवान का अर्थ होता है कीमती, मूल्यांकन, मूल्य आंकना, सीमा भेदन, सीमा तोड़ना, बदकिस्मती से, दुर्भाग्यवश बदकिस्मती से, परामर्श, सलाह, एकमात्र अकेला, दखल अंदाजी हस्तक्षेप करना, मेधावी ज्ञानी, अल्प थोड़ा, ध्येय लक्ष्य, बाल हठ योग, बच्चे की जिद, अनुमानित अनुमान लगाया हुआ, सक्षम समर्थ। अब हमारे पास है प्रश्न उत्तर। नीलू का पूरा नाम क्या था? नीलू का पूरा नाम अनिल शर्मा था। बचपन से ही उसकी रुचि फ्लाइंग में क्यों हो गई? अनिल शर्मा के पिता हरि प्रकाश शर्मा वायुसेना में थे, इसलिए बचपन से ही उसकी रुचि फ्लाइंग में होना स्वाभाविक थी। उड़ते हुए वायुयान को देखकर वह मन ही मन क्या सोचता? अनिल शर्मा सोचता, एक न एक दिन वह भी विमान उड़ाकर अपने देश का झंडा आसमान में फहरा देगा। उसने पायलट का प्रशिक्षण कहाँ से लिया? अनिल शर्मा ने पायलट का प्रशिक्षण बिदर से लिया। उसने किन किन क्षेत्रों में देश की सेवा की? अनिल शर्मा ने नक्सली इलाके गुजरात के दलदलीय क्षेत्र, गणतंत्रता दिवस की परेड, बाढ़, सीमा सुरक्षा और पायलट परीक्षण से में सेवा ली की। उसे किस प्रकार के कार्यों में रुचि थी? अनिल शर्मा की ऐसे कार्यों में रुचि थी जो चुनौतीपूर्ण हो। 12 नवंबर 2000 को भारतीय तटरक्षक बल ने पश्चिमी सीमा पर क्या देखा? 12 नवंबर 2000 को भारतीय तटरक्षक बल ने पश्चिमी सीमा पर पाकिस्तानी मछुआरों की कश्तियाँ देखी।
जो कि भारतीय सीमा में दाखिल होने को थी। पाकिस्तानी मछुआरों ने किसे अपना निशाना बनाया? पाकिस्तानी मछुआरों ने अनिल शर्मा के हेलीकॉप्टर को मिसाइल से निशाना बनाया। 26 नवंबर 2009 को ऐसी ही घुसपैठ कहाँ हुई थी? 26 नवंबर 2009 को ऐसी ही घुसपैठ मुंबई में हुई। अब हमारे पास कुछ बड़े प्रश्न हैं। किन किन घटनाओं से पता चलता है कि अनिल शर्मा असाधारण प्रतिभा के स्वामी थे? जब अनिल शर्मा की बड़ी बहन को स्कूल में दाखिल करवाया गया तो अनिल शर्मा ने भी स्कूल जाने की जिद पकड़ ली। चार साल की आयु में अनिल शर्मा स्कूल में दाखिल हो गए। वे मेधावी छात्र थे। उन्होंने चौदह वर्ष की आयु में ही मैट्रिक की परीक्षा पास की। वे जितने अंकों का अनुमान लगाते थे, उनके हमेशा उतने ही अंक आते थे। उन्नीस सौ सतासी सी डी एस की परीक्षा में चंडीगढ़ के सफल होने वाले वे अकेले युवक थे। इन बातों से पता चलता है कि अनिल शर्मा असाधारण प्रतिभा के स्वामी थे। किस घटना से पता चलता है कि उनमें पूरा आत्मविश्वास था? अनिल शर्मा के बीएससी की परीक्षा में गणित में से सौ में से इकहत्तर अंक आए। अनिल शर्मा ने अपनी माँ को बताया कि उनका अनुमान था कि इस बार इक्यानवे अंक होने चाहिए थे। जब दोबारा मूल्यांकन करवाया गया तो उनके अंक इक्यानवे ही निकले। इस घटना से पता चलता है कि अनिल शर्मा में पूरा विश्वास था। अब हमारे पास मुहावरे आते हैं कुछ। मौत की नींद सुलाना, मौत के घाट उतारना। सैनिकों ने दुश्मनों को मौत की नींद सुला दिया। सीना छलनी करना, गहरा घाव देना। सैनिकों ने दुश्मनों का सीना छलनी कर दिया। गौरवान्वित करना, गौरव महसूस करना। अनिल शर्मा ने अपनी बुद्धिमत्ता और निर्णय लेने की क्षमता से देश को गौरवान्वित किया। होनहार बिरवान के होत चीकने पात। बचपन से ही प्रतिभा दिखाई देना। सुभाष चंद्र बोस तो बचपन से ही अंग्रेज़ों को भारत से खदेड़ने का खेल खेलते थे। सही ही कहा है, होनहार बिरवान के होत चीकने पात। सुध लेना, हाल चाल पूछना। आजकल बच्चे अपने माता अपने आप में व्यस्त रहते हैं कि अपने माता पिता की सुध ही नहीं लेते।
ताकते रह जाना, हैरान रह जाना। राम के घर सुंदरता देख मैं तो ताकता ही रह गया। मंत्रमुग्ध होना, ध्यान लगाना। पढ़ाई में मंत्रमुग्ध होकर ही तुम दसवीं की परीक्षा पास कर सकते हो। अब हमारे पास है कुछ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जैसे कि सबसे पहला है देश की रक्षा के लिए कुर्बान होना, शहीदी, शहादत, कुर्बानी। कभी ना थकने वाला अथक, जिसे किसी का डर न हो, निडर। अपने आप पर भरोसा होना, आत्मविश्वास। वायुयान चलाने वाला, वायुयान चालक। समय से पूर्व असमय। बचपन की जिद, बाल हठ। घुसपैठ करने वाला, घुसपैठिया। अब हमारे पास कुछ विपरीत शब्द हैं, जैसे साधारण के अगर आगे आ लगे, अ लगेगा तो क्या बनेगा? असाधारण। समय, असमय। सफल, असफल। टूट, अटूट। थक, अथक। न्याय, अन्याय। इसी के साथ हमारा आज का ये पाठ खत्म होता है। आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।